Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक homeopathic medicine एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है मेजेरियम। मैं आपको बताऊंगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है और क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेजेरियम एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसका स्फेयर ऑफ एक्शन है जॉइंट, स्किन, बोन्स। इसके अलावा ये हेड में भी काफ़ी इफ़ेक्टिवली वर्क करती है और जीआई ट्रैक में इसके काफ़ी अच्छे रोल है। Mezerium मेडिसिन ज़्यादातर स्किन कंडीशंस के लिए यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को कोई स्किन अफेक्शन है, स्किन में किसी भी तरीके का कोई इन्फेक्शन हो रहा है, डर्मेटाइटिस हो रहा है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मेजेरियम इन्फेक्शन को कम करने के लिए भी यूज़ की जाती है। जैसे कि अगर किसी पर्सन को balanitis हो चुका है, उन्हें ग्लैंस पेनिस में इन्फेक्शन हो चुका है, किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो, अगर किसी पर्सन को कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है या फिर अगर किसी पर्सन को कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है ग्लैंस पोर्शन में, तो वहाँ पे इस मेडिसिन का यूज़ किया जा सकता है। Mezerium मेडिसिन उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है जिन लोगों को जेनाइटल एरिया में इन्फेक्शन हुआ है, उन्हें बर्निंग मिक्चुरेशन की कंप्लेन है, मतलब उन्हें यूरिनेशन में बहुत ज़्यादा बर्निंग होती है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को जेनाइटल एरिया में स्वेलिंग हो चुकी है, इचिंग हो रही है और बर्निंग सेंसेशन फील होता हो, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को क्लेमाइडियल इन्फेक्शन हुआ है या फिर अगर किसी पर्सन को गोनोरिया का इन्फेक्शन हुआ है, तो ऐसे लोग भी mezerium मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा mezerium मेडिसिन वायरल इन्फेक्शन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को हर्पीस हो चुका है, हर्पेटिक इरप्शंस हो रहे हैं स्किन में, जेनाइटल एरिया में हर्पीस हो चुका है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium मेडिसिन स्किन में अगर किसी पर्सन को एक्जिमा हो रहा है, डर्मेटाइटिस हो रही है, स्किन में किसी भी तरीके का इन्फ्लामेशन हो रहा है या फिर इन्फेक्शन हो रहा है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium मेडिसिन neuralgia के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। न्यूरेल्जिया का मतलब है अगर किसी पर्सन को नर्व पेन हो रहा है और स्पेशली उन्हें फेस में ये पेन हो रहा है, तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को वॉयलेंट पेन हो रहा है फेस में या फिर दांतों में उन्हें दर्द हो रहा है, कुछ भी खाते हैं तो उन्हें सीवियर वॉयलेंट पेन होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium मेडिसिन को आप पेन किलर की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बॉडी में कहीं पे भी न्यूरेल्जिया हो रहा है, सीवियर वॉयलेंट पेन है, तो आप इस मेडिसिन को पेन कम करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
Mezerium medicine उन लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जिन लोगों के दांतों में डिकेइंग हो चुकी है, दांत सड़ चुके हैं, ब्लैक कलर के हो रहे हैं और ऐसे लोगों को दांतों में बहुत सीवियर पेन होता है। दांतों का दर्द कई बार हेड में भी चला जाता है, उन्हें सीवियर हेडेक होने लग जाता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine सीलियरी न्यूरेल्जिया के लिए भी यूज़ की जाती है। सीलियरी न्यूरेल्जिया का मतलब है कि अगर किसी पर्सन को आइज़ में पेन हो रहा है, किसी भी रीज़न की वजह से अगर पर्सन को आइज़ में पेन हो रहा है, वॉयलेंट पेन हो रहा है और देखने में प्रॉब्लम हो रही है, ब्लर दिख रहा है, आइज़ से टेयर्स आ रहे हैं, रेडनेस हो रही है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine बोन्स पे बहुत ही इफ़ेक्टिवली वर्क करती है। अगर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा सीवियर पेन होता है जॉइंट्स में, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। जॉइंट पेन पर्सन को सीवियर होता है अगर वो मोशन में होते हैं, कोई काम कर रहे हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आप Mezerium medicine का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine बोन्स और मसल्स पे इफ़ेक्टिवली वर्क करती है और किसी भी तरीके का स्ट्रेनिंग या फिर स्प्रेन हो चुका है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine इचिंग जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को स्किन में सोराइसिस हो चुका है या फिर किसी भी इन्फेक्शन के बाद उन्हें स्किन में इचिंग हो रही है, सीवियर इचिंग होती है, तो ऐसी कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। Mezerium medicine फंगल इन्फेक्शन जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को स्किन में सीवियर फंगल इन्फेक्शन हो चुका है, उन्हें बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, इंटेंस इचिंग होती है और ये कंडीशन ज़्यादातर उन्हें गर्मियों के टाइम में होती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine उन लोगों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जिन्हें सोराइसिस हो चुका है या फिर जिन्हें एक्जिमा हो चुका है, स्किन में डर्माटाइटिस हो चुकी है, तो ऐसी कंप्लेंट्स के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। कई सारे केसेस में ऐसा देखा जाता है कि पर्सन को सर पे डैंड्रफ होने लग जाते हैं और डैंड्रफ की वजह से उन्हें स्कैल्प में सीवियर इचिंग होती है, स्किन से क्रस्ट निकलने लग जाता है, तो ऐसी कंडीशन के लिए भी आप Mezerium medicine का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine जीआई ट्रैक की कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को सीवियर कॉन्स्टिपेशन की कंप्लेन है, उन्हें बहुत सालों से कॉन्स्टिपेशन रहता है और कॉन्स्टिपेशन की वजह से उन्हें पाइल्स हो चुका है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine हर तरीके के पाइल्स के लिए यूज़ की जाती है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को इंटरनल पाइल्स है या फिर एक्सटर्नल पाइल्स है, किसी भी तरीके का पाइल्स हो तो वो लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को ब्लीडिंग पाइल्स की कंप्लेन है, उन्हें पाइल्स में से ब्लड आ रहा है, तो ऐसे लोग भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं।
Mezereum medicine body के डिफरेंट ग्लैंड्स पे बहुत ही इफ़ेक्टिवली वर्क करती है, जैसे कि अगर मेल्स के टेस्टिकल्स में स्वेलिंग हो रही है, किसी भी रीज़न की वजह से अगर टेस्टिकल्स एनलार्ज हो रहे हैं, सूजन हो रही है, पेन हो रहा है, तो वहाँ पे इस मेडिसिन का यूज़ किया जा सकता है। टेस्टिकुलर एनलार्जमेंट के कई सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि हाइड्रोसील हो सकता है या फिर कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन के बाद अगर किसी पर्सन के टेस्टिकल में स्वेलिंग हो रही है, पेन होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Mezerium medicine आइज़ की कंप्लेंट्स के लिए यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन ने आइज़ में कोई सर्जरी कराई है, उसके बाद उन्हें न्यूरल्जिया हो रहा है, आइज़ में पेन हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन के लिए Mezerium medicine को यूज़ किया जाता है। Mezerium medicine post operative pains के लिए यूज़ की जा सकती है। अगर किसी पर्सन ने कोई भी सर्जरी कराई है, उसके बाद उन्हें पेन होता है, तो उस पेन को कम करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जा सकता है। अब मैं आपको मेजेरियम के डोज बता देती हूँ कि आखिर आप कौन-कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो Mezerium medicine आप 30 या फिर 200 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को 30 डोज में यूज़ करते हैं तो आपको 4-4 ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था मेजेरियम। मैंने आपको बताया कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.